ब्यावर शहर के मसुदा रोड गोशाला मोट पर बुद्वार सुभे एक खड़ी मारूती वेन में अचानक आग लग गई देखते ही देखते आग ने विक्राल रूप ले लिया और मारूती कार आग के लप्टों में घिर गई इस दुरान पास में खड़ी एक बाइक भी आग की चपेट में आ गई जिसे वेन तथा बाइक जल कर कबार में बदल गई खादिसे में जिस जगे मारूती वेन खड़ी थी ठीक उसके उपर विजित विभाग का 125 केवी का विध्योती ट्रांसफॉर्मर लगा हुआ था आग से उठी लप्टों के कारण ट्रांसफॉर्मर ने भी आग पकड़ ली और वह भी जल गया हादिसे के दुरान किसे ने विजित विभाग को सुष्टा देकर शेत्र की बिशली बंदी करवाई उधर आग लगने की जानकारी मिलते ही नगर परिशत के अगनिशमन विभाग की गाड़ी मो के पर पहुचे जहाँ पर करमचारों ने करी मशकत के बाद वेन में लगी आ गैस किट लगा हुआ था संभव तया टैंकी में गैस की अवेद रूप से रिफलिंग करने के दुरान उक्ते हादसा घटित हुआ है लेकिन मौके पर रिफलिंग से संबंदित कोई सामान नहीं मिला है जिसके कारण अभी यह जाच काविश है हालाकि जानकारी में यह भी म अनुसार शायर के मसुदा रोड इस्तित मोड के पास इस्तित शनी मंदिर के यहां मानगंज महला निवासी मुकेश पुत्रिक गौपिलाल के एक मारूती वैन कार खड़ी थी जानकारी मिली है कि कार में गेस किट लगा हुआ है और उसमें घरलू गैस सिलेंडर से अवेद संचालक बलार्ड निवासी पिंटु पुत्र लाडू सिंग की बाइक भी आग की चपेट में आकर जल कर राख हो गई इस अंदर में घटना को लेकर जिम्मेदार अधिकारों से बाच्छित की गई लेकिन किसी से भी घटना के बारे में कोई पुकता जानकारी नहीं मिल प बहवरलाल गोठी स्कूल के पास जहां पाएंगे सभी प्रकार के ब्रांडे डॉक फूड डॉक एसेसरीज ट्रीस डॉक सप्लिमेंट्स और साथी विश एक्वारियम की विशाल रेंज में फिश फूड फिश एसेसरीज एक्वेटिक फिशेज वे बर्ड केज बर्ड फू पार्ला एक मात्र डॉक पार्लर जहां कर्टिंग ग्रूमिंग नैल कर्टिंग एयर क्लेनिंग की सुविधा भी उपलब्द है तो आज ही चले आएं प्रदीप एट शोप भवरलाल गोठी स्कूल के पास कृष्णा कॉलोनी ब्यावर बोबाइल नंबर डबल लाइन 284 75861 कर दो प्रदीज आएं